वैसे तो रूस और Iran के बीच दोस्ती की शुरुआत ड्रोन सप्लाई से हुई थी। पुतिन ने Iran के भरोसे ही यूक्रेन के खिलाफ एक बहुत बड़े मिशन का बिगुल बजाया था। हालांकि युद्ध के काफी लंबा खिंचने से रूस बौखलाया हुआ है। ऐसा दावा किया जा रहा है कि रूस अब मौजूदा युद्ध को अंजाम तक पहुंचाने की कोशिश में है। इसके लिए बड़े पैमाने पर गुपचुप तरीके से तैयारियां भी की जा रही हैं। इसी कड़ी में बीते दिनों रूसी सुरक्षा परिषद के सचिव सर्जेई शोइगु तेहरान दौरे पर थे। शोइगु ने Iran के नए राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियन से मुलाकात भी की थी। ऐसे में कई अटकलों और आशंकाओं ने जोर भी पकड़ा था। बताया जा रहा है कि Iran अब रूस को मिसाइलों और खतरनाक हथियारों से लैस करने की तैयारी में है। Iran एक अहम हथियार सौदे में रूस को बड़ी संख्या में क्लोज रेंज की फाथ तीन सौ साठ बैलिस्टिक मिसाइल देने जा रहा है। न्यूज एजेंसी रॉयटर्स ने दो यूरोपीय खुफिया सूत्रों के हवाले से सनसनीखेज दावा किया है। इन मिसाइलों के इस्तेमाल के लिए दर्जनों रूसी सैन्यकर्मियों को Iran में ट्रेनिंग दी जा रही है। ट्रेनिंग के बदले अगले फेज में रूस को मिसाइलों की डिलीवरी शुरू होगी। Iran की ओर से रूस को ये मिसाइल ऐसे समय में दी जा रही है जब वो लंबे समय से यूक्रेन के साथ युद्ध में उलझा हुआ है। जल्द ही सैटेलाइट गाइडेड इन हथियारों की डिलीवरी रूस को हो सकती है। रिपोर्ट के मुताबिक रूसी रक्षा मंत्रालय ने बीते साल तेरह दिसंबर को तेहरान में ईरानी अधिकारियों के साथ फाथ तीन सौ साठ और अबाबिल बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम की खरीद के लिए एक डील साइन की थी। समझौते के मुताबिक अब ये मिसाइल रूस को मिलने जा रही है। इतना ही नहीं, रूस की चुनिंदा फौज ने फाथ तीन सौ साठ डिफेंस सिस्टम के इस्तेमाल का तरीका सीखने के लिए Iran का दौरा किया है। ये सिस्टम एक सौ बीस किलोमीटर की मैक्सिमम रेंज और एक सौ पचास किलोग्राम के हथियार के साथ मिसाइल लॉन्च करता है। खास बात है कि मॉस्को के पास खुद की बैलिस्टिक मिसाइलें हैं, बावजूद इसके फाथ तीन सौ साठ की सप्लाई से रूस को फ्रंट लाइन से अलग अपने टारगेट को निशाना बनाने की नई ताकत मिलेगी। खासतौर से नजदीकी टारगेट के लिए ईरानी हथियारों का इस्तेमाल हो सकता है। फिलहाल रूसी रक्षा मंत्रालय ने इस पर चुप्पी साध रखी है। गौरतलब है कि Iran से रूस को हालिया समय में सैन्य मदद मिलती रही है। Iran ने अपने देश में ही तकनीकी महारत हासिल कर दुनिया भर को करारा झटका दिया है। Iran के लिए ये बेहद अहम है कि अब उसके सैन्य ताकत का रूस जैसा देश भी अहमियत देने लगा है। Iran की ओर से सैन्य साजो सामान की सप्लाई पश्चिमी देशों के बिल्कुल भी हजम नहीं हो रही है। न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र में ईरानी स्थायी मिशन ने एक बयान में हालिया दावों का खंडन किया है। मिशन ने इस बात पर जोर दिया है कि ईरानी मिसाइलों समेत किसी भी हथियार को ट्रांसफर करने से परहेज करता है। इसका इस्तेमाल यूक्रेन संघर्ष में हो सकता है। वहीं ईरानी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता नासिर कनानी ने भी रूस को ईरानी सैन्य सहायता के नाटकों के रूप को पूरी तरह से निराधार और राजनीति से प्रेरित बताया है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि Iran ने यूक्रेन में युद्ध के दौरान कभी भी रूस को ड्रोन नहीं दिए हैं।
Iran का मानना है कि स्थायी शांति लाने के लिए मुद्दे का राजनीतिक समाधान आवश्यक है। वहीं अमेरिकी राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के एक प्रवक्ता ने कहा कि अगर Iran इस तरह के ट्रांसफर पर आगे बढ़ता है तो उसको गंभीर प्रतिक्रिया के लिए तैयार रहना होगा। Iran के समर्थन से यूक्रेन के खिलाफ रूसी हमले में तेजी आएगी। हालांकि व्हाइट हाउस ने इस बात की पुष्टि करने से इनकार किया कि Iran रूस को फाथ three sixty की ट्रेनिंग दे रहा है।
We're surging additional military assistance to the Israeli Defense Force, including ammunition.